हेलो स्टूडेंट्स, देखिए बच्चों, लास्ट जो वीडियो थी हमने उसमें जाना कि जो मेटल्स होते हैं उनकी क्या केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। आज की जो वीडियो है उसमें हम जानेंगे कि जो नॉन मेटल्स हैं उनकी क्या केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं और मेटल्स और नॉन मेटल्स में क्या डिफरेंसेस होते हैं। ठीक है, केमिकली ये एक दूसरे से कैसे डिफरेंट हैं। देखिए बेटा, जो मेटल्स होते हैं, सॉरी जो नॉन मेटल्स होते हैं, जब वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं तो क्या बनाते हैं वो नॉन मेटल ऑक्साइड्स। ठीक है, और जो ये नॉन मेटल ऑक्साइड्स हैं ये कैसे होते हैं, they are acidic in nature. जैसे सल्फर है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है तो ये सल्फर डाइऑक्साइड आपका बना रहा है। और ये जो सल्फर डाइऑक्साइड है ये कैसा होगा, एसिडिक होगा नेचर में। जबकि हम जब मेटल की बात कर रहे थे तो मेटल्स जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहे थे तो ये अपने ऑक्साइड्स बनाते हैं और वो जो ऑक्साइड्स होते हैं वो कैसे होते हैं, they are basic in nature. अगली अगर हम प्रॉपर्टी देखें बेटा तो जो आपके क्या हैं नॉन मेटल्स हैं ये वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। जबकि हमने मेटल्स में पढ़ा था कि मेटल्स क्या होते हैं, मेटल्स वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं। ठीक है, और आपने देखा था कि उसमें मॉइस्चर वगैरह हो गया, आयरन में क्या हो जाता है आपका रस्टिंग हो जाती है मॉइस्चर अगर उसमें लग जाता है तो। ठीक है, आपके क्या बनाते हैं ये मेटल हाइड्रोक्साइड बनाते हैं। लेकिन आपके जो नॉन मेटल्स हैं ये आपका वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। यहाँ तक कि कुछ आपके ऐसे मेटल्स हैं जिनको बचाने के लिए, नॉन मेटल सॉरी, ऐसे हैं कि जिनको हम प्रोटेक्ट करने के लिए उनको वाटर में ही स्टोर करते हैं। जैसे क्या हो गया आपका, आपके पास अगर आप स्क्रीन में देखें या आपको पता हो तो पोटेशियम हो गया, इसको हम किस में स्टोर करते हैं, it is stored in water, क्योंकि एयर में ये हाईली रिएक्टिव होता है। ऐसे ही आपका क्या है बच्चों, सोडियम वगैरह भी हो गया आपका, ये बट ये वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। अगला अगर हम देखें बेटा रिएक्शन विद एसिड्स, जो नॉन मेटल्स हैं ये एसिड्स के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं, डाइल्यूट एसिड के साथ ये रिएक्ट नहीं करते हैं। आपके क्या हैं ये, जब और अगर ये क्या करेंगे, जैसे हमने मेटल्स में पढ़ा था कि मेटल्स जब रिएक्ट कर रहे थे तो ये आ, क्या कर रहे थे, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता क्योंकि ये रिएक्ट ही नहीं करते हैं। इन केसेस अगर ये रिएक्ट कर लेते हैं, ठीक है, आ, कुछ ही एग्जाम्पल्स ऐसे हैं हमारे यहाँ की जिसमें ये रिएक्ट करते हैं, ये आप लोग हाई हायर जब क्लासेस होंगी तब इसके बारे में पढ़ेंगे, लेकिन तब भी ये हाइड्रोजन फॉर्म नहीं करते हैं। जबकि आपके जो मेटल्स हैं ये क्या फॉर्म करते हैं बेटा, रिएक्ट करके एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं ये हाइड्रोजन गैस को फॉर्म करते हैं।
अगला अगर हम एग्जांपल देखें बेटा बेसिस के साथ, तो जो आपके जो नॉन मेटल्स हैं ये जनरली ये बेसिस के साथ भी रिएक्ट नहीं करते हैं, ठीक है। जबकि आपके जो क्या है मेटल्स हैं ये क्या कर रहे थे, बेसिस के साथ रिएक्ट कर रहे थे और आपकी हाइड्रोजन गैस को फॉर्म कर रहे थे, ठीक है। अब देखिए बेटा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देखें अगर हम यहाँ पे, तो मेटल्स और नॉन मेटल्स एक जैसी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन शो करते हैं, यानी कि क्या होगा, जो मोर रिएक्टिव नॉन मेटल है ये क्या कर देता है, डिस्प्लेस कर देता है लेस रिएक्टिव नॉन मेटल को फ्रॉम इट्स सॉल्ट सॉल्यूशन। और मेटल में भी ऐसी हो रहा था, जो मेटल्स हैं ये भी क्या कर देते हैं, जो ज़्यादा आपका रिएक्टिव जो मेटल होता है वो लेस रिएक्टिव नॉन मेटल को क्या कर देता है, डिस्प्लेस कर देता है, ठीक है। अब देखिए दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं, दोनों मेटल और नॉन मेटल्स की जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं उनमें क्या डिफरेंसेस होते हैं। जो मेटल्स हैं, जो अगर वो किसके साथ रिएक्ट कर रहे हैं, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहे हैं तो मेटल ऑक्साइड्स बनाते हैं। और आपके नॉन मेटल्स को अगर देखें तो हम कह रहे हैं कि और जो जितने भी नॉन मेटल्स हैं ये एसिडिक या तो एसिडिक आपके क्या बनाएंगे, ऑक्साइड्स बनाएंगे या न्यूट्रल ऑक्साइड्स बनाएंगे, ठीक है। और आ, कैसे होते हैं ये, एसिडिक होते हैं नेचर्स में, ठीक। मेटल्स जो हैं ये वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं, ठीक है, और मेटल हाइड्रोक्साइड बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस फॉर्म करते हैं, जबकि नॉन मेटल्स आपके वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। मेटल्स जो हैं वो एसि-, आपके एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं और सॉल्ट वगैरह बनाते हैं। हमने कहा पढ़ा भी था कि ये जो सॉल्ट हैं ये कैसे होते हैं, पॉइजनस हो सकते हैं। जैसे आप लोगों ने पढ़ा था कि जो मेटल्स के कंटेनर्स में अगर हम लोग जैसे कॉपर वगैरह में सिट्रिक फूड्स रखते हैं तो वो कैसे हो जाते हैं, पॉइजनस सॉल्ट बनाते हैं, वो हमारी हेल्थ के लिए हार्मफुल होते हैं। लेकिन जो नॉन मेटल्स हैं ये आपके एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं बेटा। तो ये तो थी आपकी कि इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। जिसने अभी, जिसको नहीं आया वो एक बार और वीडियो को देखिए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए जिससे हमारी आने वाली जो वीडियोस हैं सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thanks for watching.